Hello दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल का फर्स्ट एडिटोरियल। टाइटल आपको दिया है इन haste, मतलब जल्दीबाजी में, ठीक है। haste का मतलब क्या होता है? जल्दीबाजी, तो जल्दीबाजी में। एडिटोरियल में ज़्यादा कोई वर्ड्स नहीं है, इसलिए वोकैब की स्लाइड मैंने इसमें ऐड नहीं की है। इसको स्टार्ट करें उससे पहले बता दूं आपको कि कल 30 अप्रैल है और 30 अप्रैल मैंने पहले ही कहा था आपसे कि 30 अप्रैल तक का एक ऑफ़र आपको दिया गया था मेंस के बैच पर। ये जो बैच है मेंस वाला, इस पर 30 अप्रैल तक का ऑफर था। उसके बाद में इसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, मीन्स परसों से इसका प्राइस अलग दिखेगा आपको। अभी अगर आप चाहें तो डबल टू डबल जीरो में ये कोर्स बाई किया जा सकता है। फर्स्ट ऑफ मे से इसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा। इसमें आपको 50 क्वेश्चंस पर डे मिल रहे हैं, 3 सेशंस अपलोड हो चुके हैं, आज फोर्थ सेशन इसका अपलोड होगा। बहुत अच्छी प्रैक्टिस आप यहाँ कर पाएंगे इस बैच में, ठीक है। जो भी मेंस की तैयारी कर रहे हैं बच्चे, जिनको लगता है कि हम प्री पास कर लेंगे, उनके लिए भी उपयोगी है। एनडीए सीडीएस की तैयारी करते हैं, इंग्लिश में इंप्रूवमेंट चाहते हैं, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। जो प्री के लिए तैयारी कर रहे हैं या जिनका टेन प्लस टू का एग्जाम है आने वाले दिनों में, उनके लिए भी बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ये आप आज और कल दो दिन आपके पास हैं, इसमें आप बाई कर सकते हैं, ठीक है। एक और है बी वन जीरो एट, ये जो बैच है एडिटोरियल का, इसमें एक एडिटोरियल जो आप ये देख रहे हैं ये जल्दी मिल जाता है सुबह। दूसरा एक क्विज मिलता है 15 क्वेश्चंस का विद पीडीएफ, वो बोर्ड पर नहीं होता है। ये दोनों सेशंस आपको यहाँ पर मिलेंगे बी वन जीरो एट बैच में। इसके अलावा आपको टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना है। टेलीग्राम चैनल का नाम भी Ashish Classes है। यहाँ पर आपको पर डे क्विज मिलते हैं, 10 से 15 क्विज। इसके अलावा हर वीडियो की नोटिफिकेशन और इस सेशन का पीडीएफ, ये जल्दी मिल जाता है आपको, पीडीएफ सुबह ही मिल जाता है। तो आप इस पीडीएफ के माध्यम से सारी वोकैब देख सकते हैं, पढ़ कर देख सकते हैं कौन सा सेशन है, ये माइंड सेट करके उसके बाद ये सेशन देख सकते हैं, ये सब चीज़ें हैं। तो इन haste का मतलब है जल्दीबाजी में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। एडिटोरियल ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान लगेगा जब एडिटोरियल पढ़ते हैं उसकी अपेक्षा। द इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, ये हो गया आपातकालीन प्रयोग कर सकते हैं ऐसा अधिकार। ग्रांटेड, ग्रांट का मतलब अलाउ करना है, स्वीकार करना है, परमिट करना है। तो ये जो ई यू ए कहा गया है, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, जो ग्रांट किया गया कब, अप्रैल 26 को। जब आप डेट की बात करते हैं और उस, उसी डेट की बात कर रहे हैं केवल, तो आप ऑन का प्रयोग करेंगे। तो पर्टिकुलर डे और पर्टिकुलर डेट, उससे पहले ऑन लगता है। तो ई यू ए जिसको स्वीकार किया गया, जिसको अलाउ किया गया 26 अप्रैल को, कौन-कौन से दो वैक्सीन्स की बात है, दो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स है। एक का नाम कॉर्बेवैक्स है, ये तो कहा गया है कि 5 से 11 साल के बच्चों को लगेगी, और एक कोवैक्सीन है, इसके लिए कहा गया है कि 6 से 11 साल के बच्चों को लगेगी। तो ये जो ऑथराइजेशन है ना, इज, ये इसकी वर्ब है। वन मोर इंस्टेंस, ये एक और उदाहरण है, इंस्टेंस का मतलब एग्जाम्पल होता है, where the Indian drug regulator, भारतीय जो ड्रग रेगुलेटर है, ड्रग नियंत्रक है, आईसीएमआर कह सकते हो, ठीक है, Has acted in haste, इसने, अ, बहुत जल्दीबाजी में काम किया है। ये एक और एग्जाम्पल है जहां पे हमें सामने आता है कि भाई ड्रग कंट्रोलर जो है भारत का, उसने बहुत जल्दीबाजी में डिसीजन लिया है। ये तो ई यू ए की वर्ब जो है वो तो हो जाएगी क्या, इज। इसके बाद में the, the Indian drug regulator है, इसकी वर्ब है वो हैज एक्टेड है। इन haste का मतलब जल्दीबाजी में है और इसमें कुछ विशेष नहीं है, इतनी सी बात है इसमें ना। आगे देखिए, इवन if, even if एक फ्रेज है, इसका मतलब वेदर और नॉट। जब आप इवन if का प्रयोग करते हैं तो इसका मीनिंग क्या निकलेगा, वेदर और नॉट, ठीक है। तो चाहे ऐसा हो या नहीं हो। तो even if the E U A granted to Covaxin की जो ई यू ए जिसको स्वीकार किया गया है या स्वीकृति दी गई है किसको, कोवैक्सीन को, इन जनवरी 2021, जनवरी 2021 में, डेस्पाइट के बावजूद, ये प्रेपोजिशन होता है, डेस्पाइट के साथ तो आपको एक बात याद रखनी है जो एग्जाम में पूछा जाता है, वो ये बात है कि डेस्पाइट के साथ में कभी ओ एफ का प्रयोग आपको नहीं करना है, ये प्रिपरेशन है, ठीक है। अगर आपको ओ एफ ओ लगाना है तो इन स्पाइट में लगाना है, दोनों का मीनिंग सेम है। तो कह रहे हैं कि, अ, चाहे ई यू ए जो ग्रांट किया गया कोवैक्सीन के लिए जनवरी 2021 में, despite no safety and efficacy data, efficacy का मतलब होता है इफेक्टिवनेस, प्रभावशीलता, इफेक्टिवनेस। तो इसके अंदर ना तो कोई सेफ्टी और एफिकेसी डेटा थे, उसके बावजूद कर दिया, ठीक है। और डेटा किसके, फेज़ 3 ट्रायल के, फेज़ 3 ट्रायल होना था, उसके रिजल्ट सामने आने थे, उस रिजल्ट के बगैर ही इन्होंने कोवैक्सीन को मंजूरी दे दी थी, ठीक है ना। तो ये जो ई यू ए ग्रांट किया गया था is condone, अब कॉन्डोन जो शब्द है इसका मतलब होता है क्षमा करना, तो आप इसको एक्सक्यूज कह सकते हैं, आप इसके लिए एक सिनोनिम फॉरगिव डाल सकते हैं, और एक इसका मतलब होता है ओवरलुक करना, अनदेखी करना। ठीक है, आप इसको तो माफ कर सकते हो कि आपने जनवरी 2021 के अंदर बिना कोई सेफ्टी और एफिकेसी डेटा के आपने कह दिया कि भाई ठीक है कोवैक्सीन को मंजूरी मिल गई, इसको तो कर सकते हैं क्या, इसको तो क्षमा किया जा सकता है एज ए डेस्परेट मेजर, कारण कि आपने बहुत ज़्यादा, डेस्परेट का मतलब क्या है, डेस्परेट एक एडजेक्टिव है, डेस्परेट का मतलब है इन ग्रेट नीड, बहुत ज़्यादा आवश्यकता में, इन ग्रेट नीड। तो ठीक है, उस समय तो समझ में आता है कि आपको बहुत ज़्यादा एक ज़रूरत थी, डेस्परेट मेजर था आपका जो ये स्टेप था, बहुत ज़्यादा आवश्यकता में लिया गया था, इन इंश्योरिंग ये सुनिश्चित करने में ग्रेटर वैक्सीन अवेलेबिलिटी की आपको बहुत बड़ी संख्या में वैक्सीन चाहिए थी। लेकिन यहाँ पे जो रेगुलेटर जो है, ये जो ड्रग रेगुलेटर है, clearly has no fig leaf. Fig leaf का मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जो ढकने का काम करे, ऐसी कोई चीज़ जो किसी चीज़ को ढकने का काम करे। लेकिन इसके पास <coughs> कोई भी फिग लीफ नहीं है, किस लिए? डिफेंड करने के लिए। The green lighting, green light का मतलब स्वीकृति देना, कि आपने स्वीकृति दे दी अब the vaccine for children at this stage, कि इस स्टेज पर अपने बच्चों की वैक्सीन की मंजूरी दे दी, इसको आप कैसे छिपाओगे, कैसे इसको डिफेंड करोगे, अब आपके पास नहीं है ये बात। ई यू ए की वर्ब is है, is condone. The regulator की वर्ब हैज है। फिग लीफ का मतलब ऐसी कोई चीज़ जो छिपाने का काम करे दूसरी कोई चीज़ को। नो है वो डिटर्मिनर है, फिग लीफ नाउन है। कॉन्डोन का मतलब एक्सक्यूज, फॉरगिव या ओवरलुक है, क्षमा करना भी कह सकते हो और अनदेखी करना भी कह सकते हो। डेस्परेट एक एडजेक्टिव है, ए डिटर्मिनर है, डेस्परेट यहाँ पे हो गया एडजेक्टिव, मेजर हो गया नाउन, ठीक है। तो चाहे ई यू ए जो स्वीकार किया गया था, जिसको अलाउ किया गया था, कोवैक्सीन को मंजूरी दी गई थी, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन की आपातकालीन स्थितियों में इसका प्रयोग कर सकते हैं जनवरी 2021 में, इसके बावजूद कि आपके पास फेज थ्री के ना तो कोई सेफ्टी और एफिकेसी डेटा थे, उसके बावजूद आपने कह दिया कि इसको करें। तो ये जो है इसको क्या किया जाता है, इसको ठीक है कॉन्डोन कर दें कि इसको आप इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि उस समय की ज़रूरत थी कि वैक्सीन की अवेलेबिलिटी चाहिए थी, बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में वैक्सीन आपको चाहिए थी, तो इसलिए आपने एक ग्रेट नीड में ये स्टेप ले लिया। लेकिन रेगुलेटर, अब जो ये रेगुलेटर है इसके पास कोई फिग लीफ नहीं है, अब किससे बचोगे, क्योंकि इसके पास ग्रीन लाइट मतलब जो किया है, स्वीकृति दी है वैक्सीन्स को बच्चों के लिए इस स्टेज पर, इसको आप डिफेंड करो, ऐसी कोई चीज़ आपके पास है नहीं, ठीक है। अब आज का क्विज देखिए, टेनर शब्द है, इसका मीनिंग बताना है। कल का जो क्विज था उसका मीनिंग, उसका जो आंसर था वो इग्नोर था और लगभग सभी का आपका सही था। टेनर शब्द है, इसका मीनिंग क्या है ये बताना है। पैटर्न है, सुपीरियर है, टिमिड है या गॉडी है। अपना आंसर दीजिए, हमारी तरफ से आपको हार्ट मिलता है, इसका मतलब आपका आंसर बिल्कुल परफेक्ट है। लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, मैक्सिमम आप शेयर करें सेशन को, और जितने भी स्टूडेंट देखते हैं वो सब आप लाइक करके जाएं। ये एक मोटिवेशन होता है पढ़ाने वाले के लिए, काम करने वाले के लिए कि हाँ हमारा काम ठीक चल रहा है तो हम आगे और बेहतर करने का प्रयास करें। आगे देखिएगा, evidence from across the world. Evidence जो है इसके बारे में एक खास बात यह है कि एविडेंस का प्लूरल नहीं बनेगा, एविडेंस का बहुवचन नहीं बनता, नो प्लूरल, एविडेंसेस नहीं होगा, ठीक है। तो evidence from across the world, across the world पूरे विश्व भर में, तो पूरे दुनिया भर से जो सबूत मिले हैं after the deadly data variant, delta variant and the extremely transmissive Omicron variant, किसके बाद? डेडली का मतलब होता है फैटल, जानलेवा। किसके बाद? जो जानलेवा एक वेरिएंट था डेल्टा, और दूसरा एक्सट्रीमली मतलब बहुत ज़्यादा, ट्रांसमिसिव मतलब संक्रामक, ओमिक्रॉन वेरिएंट है। तो इससे जो आंकड़े प्राप्त हुए हैं, जो सबूत प्राप्त हुए हैं, इसने दिखाया है क्या, that unlike adults, क्या दिखाया है कि एडल्ट्स के विपरीत, जो युवा लोग हैं उनके विपरीत, अनलाइक एक यहाँ पे एडजेक्टिव फॉर्म में है, इसका मतलब है के विपरीत। किसके विपरीत? कि एडल्ट्स के विपरीत चिल्ड्रन इन जनरल कि बच्चे, अगर आप सामान्य तौर पर बात करें तो बच्चे और छोटे बच्चे विशेष करके, इन पर्टिकुलर विशेष करके, do not suffer from severe disease, ये कोई गंभीर बीमारी से सफ़र नहीं होते हैं, सफ़र के साथ में फ्रॉम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। एविडेंस की वर्ब है वो हैज शोन है। फिर चिल्ड्रन, लिटिल चिल्ड्रन, लिटिल का मतलब यहाँ पे स्मॉल से है, तो जब आप लिटिल का प्रयोग स्मॉल के अर्थ में करोगे तो फिर आप इसे काउंटेबल नाउन के रूप में यूज कर रहे हो, ये काउंटेबल हो गया। अदरवाइज लिटिल जो है वो अनकाउंटेबल के लिए आता है, ये ध्यान रखिएगा। सफ़र के साथ में फ्रॉम का प्रयोग करते हैं। अक्रॉस जहां लगा दिया इसका मतलब संपूर्ण की बात कर रहे हैं। तो जो सबूत मिले हैं पूरे दुनिया भर से, किसके बाद, जो घातक डेल्टा वेरिएंट है उसके बाद, और बहुत ज़्यादा जो संक्रामक ओमिक्रॉन वेरिएंट था उसके बाद, तो जो एविडेंस है उसने ये दिखाया है, सबूत इस चीज़ के मिले हैं कि एडल्ट्स तो हालांकि वो तो सफ़र करते हैं सीवियर डिजीज़ से, लेकिन बच्चे जो हैं, विशेष करके छोटे बच्चे जो हैं, वो सीवियर डिजीज़ से सफ़र नहीं करते हैं। सीवियर का मतलब गंभीर है, इंटेंस है, ठीक है। The I C M R fourth sero prevalence survey. अब ये सेरो प्रेवलेंस क्या होता है? देखिए, एंटीबॉडी टेस्ट होता है कि आपके ब्लड में एंटीबॉडी है कि नहीं है, बीमारी के प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता है कि नहीं है। अब सेरो प्रेवलेंस टेस्ट से ये पता लगता है कि जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग है उसमें एंटीबॉडीज डेवलप हो गई हैं, वो सेरो प्रेवलेंस सर्वे है। तो आईसीएमआर का जो ये चौथा सर्वे हुआ जून जुलाई 2021 में, सून आफ्टर, शीघ्र बाद में, सेकेंड वेव पीक्ड, पीक का मतलब है सबसे ज़्यादा ऊपर पहुंचना, टॉप पर पहुंचना। तो जब सेकेंड वेव का पीक आया था नेशनली, राष्ट्रीय स्तर पर, तो फाउंड, इस सर्वे ने ये पाया, ये इसकी वर्ब है, that conjunction हो गया, कि 57.2% जो बच्चे हैं जिनकी आयु 6 से 9 वर्ष थी और 61.6% बच्चे जिनकी आयु 10 से 17 वर्ष थी, वो सार्स को C O V two, uh, C O V two से इन्फेक्टेड थे, संक्रमित थे, ठीक है। Sero prevalence among adult was 66.7% और सेरो प्रेवलेंस जो था युवाओं में वो इतना परसेंट था, ठीक है। तो सेरो प्रेवलेंस की वर्ब वॉज है। तो इस सर्वे की वर्ब है फाउंड है, इसकी वर्ब है वो पीक्ड है, इनकी वर्ब है वो वर है, और एडल्ट ये जो सेरो प्रेवलेंस है इसकी वर्ब वॉज है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है इसके अंदर। आगे देखिए, since vaccination of adolescents, adolescent मतलब किशोर, युवा, तो कह रहा है कि चूंकि, अब सिंस यहाँ पे है वो चूंकि कार दे रहा है, कंजंक्शन है, because का मीनिंग दे रहा है, चूंकि जो टीकाकरण है युवाओं का बिगिन, ये शुरू हुआ, ये इसकी वर्ब है। ओनली इन अर्ली जनवरी 2022, कब शुरू हुआ था? जनवरी 2022 के शुरुआत में ही हुआ था। The antibodies detected in children, तो जिन एंटीबॉडीज को डिटेक्ट किया, मतलब पाना, फाइंड करना, है ना, तो जो एंटीबॉडीज यहाँ पाए गए बच्चों में जन, मिड 2021 में, ये antibodies were only from infection by the virus, ये किसके कारण थे? वायरस से इन्फेक्शन के कारण थे, ठीक है। तो चूंकि वैक्सीनेशन जो है एडोलेसेंट्स का वो शुरू हुआ जनवरी 2022 के शुरुआत में। तो जो एंटीबॉडीज डिटेक्ट किए गए बच्चों में मिड 2021 में, वो किससे थे? वायरस से इन्फेक्शन के कारण थे। The extremely infectious Omicron variant, uh, variant, extremely बहुत ज़्यादा, इन्फेक्शियस संक्रामक, ओमिक्रॉन वेरिएंट नाम हो गया, तो एक्सट्रीमली एडवर्ब है, ये आपका एडजेक्टिव है, ये नाम है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जो संक्रामक ओमिक्रॉन वेरिएंट है वुड हैव इन्फेक्टेड, ये कर देता, वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म में ऐसा हो जाता, ये कल्पना होती है, एक इमेजिनेशन होता है। And even larger percentage of children, अगर ऐसा होता तो कह रहा है कि ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी परसेंटेज बच्चों को इन्फेक्ट कर देता, ठीक है। यट फिर भी जो नंबर ऑफ केसेस रहे डेथ्स के और केसेस के 5 से 11 साल के बच्चों में हैज़ बीन वेरी लो, वो बहुत ही कम रहे हैं, ठीक है। तो नंबर की वर्ब है वो हैज़, और हैज़ के साथ थर्ड फॉर्म बीन, वेरी है वो एडवर्ब, लो यहाँ पे एडजेक्टिव, ठीक है। यट है वो एडवर्सेटिव कंजंक्शन है, फिर भी का अर्थ देता है। फिर भी जो संख्या है सीवियर केसेस की और डेथ्स की बच्चों में 5 से 11 साल के बच्चों में बहुत ही कम रहा है। ट्रू, ये सच है, एडजेक्टिव है ट्रू। विद स्कूल्स रीओपनिंग, अब चूंकि स्कूल्स वापस से खुलने लग गए हैं, children could be at greater risk, तो सही है बात कि बच्चे जो हैं वो काफ़ी बड़ी रिस्क पे हो सकते हैं। किस चीज़ की रिस्क? कॉन्ट्रैक्टिंग इन्फेक्शन, इन्फेक्शन संक्रमण, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब यहाँ पे डेवलप करना है, गेट करना है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट जो शब्द है इसका मतलब कोई बीमारी के लिए गेट या डेवलप, तो ये इनको बीमारी हो सकती है, है ना, संक्रमण हो सकता है। तो ये बात सच है कि स्कूल्स वापस से खुलने लग गए हैं तो बच्चों को बहुत ज़्यादा रिस्क है। किस चीज़ का रिस्क है? कॉन्ट्रैक्टिंग इन्फेक्शन का, कि संक्रमण वो डेवलप कर सकते हैं। But with natural infection found to offer protection, लेकिन जो नेचुरल इन्फेक्शन है वो पाया गया है क्या कि अगर कोई नेचुरल इन्फेक्शन होता है तो वो प्रोटेक्शन देता है अक्रॉस एज ग्रुप, सभी एज ग्रुप्स में। अगर एक बार इन्फेक्शन हुआ तो एंटीबॉडीज डेवलप होती हैं, वो आपको शरीर को एक क्या कहते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करती हैं। इंडिया कुड हैव वेटेड, तो भारत जो है वेट कर सकता था, कुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म। जब भी किसी मॉडल के साथ आप हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगाएं, इसका मतलब ऐसा, मतलब ये पास्ट हो जाएगा मॉडल का, तो भारत वेट कर सकता था, वेट के साथ में फोर लगता है। ये बात ध्यान रखना कि वेट फोर बराबर होता है अवेट। आप वेट के साथ फोर लगा सकते हैं, अवेट के साथ नहीं लगा सकते, ठीक है। वैलिडेशन, वैलिडेशन का मतलब अप्रूवल है, वैलिडेट करने का प्रोसेस है। ऑफ द अवेलेबल एविडेंस, क्या वैलिडेशन, किसका वैलिडेशन? अवेलेबल एविडेंस का on the vaccine for children, और एविडेंस किस चीज़ को लेकर? बच्चों के लिए वैक्सीन्स को लेकर। तो कह रहा है नेचुरल इन्फेक्शन के साथ अगर बात करें, जो इन्फेक्शन पाया गया है किसके लिए? ऑफर प्रोटेक्शन, कि इसमें, अ, इन्फेक्शन जो है, नेचुरल इन्फेक्शन अगर होता है तो वो प्रोटेक्शन ऑफर करता है सभी एज ग्रुप्स में। तो भारत वेट कर सकता था वैलिडेशन का, कि भारत इस अप्रूवल का वेट कर सकता था, ठीक है। Of the available evidence on the vaccine for children, validation किस चीज़ का, कि भाई उपलब्ध जो सबूत हैं वैक्सीन्स को लेकर के बच्चों के लिए वैक्सीन कितनी प्रभावी रहेगी, इन सब चीज़ों का वेट कर सकता था, रिजल्ट आने देते, अगर वास्तव में इफेक्टिव है तो फिर आप लॉन्च कर देते, लेकिन आपने जल्दीबाजी कर दी।
अनलाइक इन जनवरी 2021, तो हो गया के विपरीत, किसके विपरीत, जनवरी 2021 के विपरीत, ठीक है। तो जनवरी 2021 है, उसमें जो हुआ था उसके विपरीत क्या हुआ था उस समय, तो वैन बता रहा है एडवर्ब ऑफ टाइम। उस समय ये हुआ था कि अप्रूविंग वैक्सीन्स फॉर अडल्ट्स, तो युवाओं के लिए जो अप्रूवल है वैक्सीन का, एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सका उतने जल्दी किया गया, वाज द हाईएस्ट प्रायोरिटी, ये सर्वोच्च प्राथमिकता थी। अप्रूविंग जो है ये इसकी वर्ब है वॉज। अप्रूविंग यहाँ पे जेरेंड भी बन जाएगा। जब आईएनजी फॉर्म सब्जेक्ट बनता है तो वो जेरेंड कहलाता है, ठीक है, क्योंकि आईएनजी फॉर्म जो है किसी क्रिया के साथ आईएनजी लगकर नाउन बन सकता है और ये नाउन है यहाँ पे। तो कह रहे जनवरी 2021 में जो हुआ था उसके विपरीत क्या हुआ था उस समय, उस समय तो वैक्सीन जो है युवाओं के लिए जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी अप्रूव करना था और अप्रूवल जो है वो हाईएस्ट प्रायोरिटी पर था। And hence the EUA based on fewer cases, और इसी कारण से जो इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन है किसके आधार पर बेस्ड में ऑन लगेगा, फ्यूअर केसेस, कुछ केसेस के आधार पर, एंड शॉर्ट फॉलोअप्स, और थोड़ा बहुत आपने फॉलोअप किया है। फॉलोअप का मतलब आपने मतलब इन चीज़ों को अच्छे से देखा है, जांचा है, डिटेक्ट किया है। ये was seen as a necessity, ऐसा देखा गया कि ये जो ईयूए है उसको देखा गया, ये पैसिव वॉइस हो गया, इसकी वर्ब है ईयूए की, एज ए नेसेसिटी एक आवश्यकता है, ए यहाँ पे डिटर्मिनर है, नेसेसिटी यहाँ पे नाउन है। तो 2021 में क्या हुआ था, वैक्सीन का अप्रूवल किसके लिए, एडल्ट्स के लिए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, ये सर्वोच्च प्राथमिकता था। और इसीलिए ईयूए जो है किसके आधार पर, कम केसेस के आधार पर, और छोटे मोटे फॉलोअप्स आपने किए होंगे, बहुत बड़ी तो यहाँ आपने शोध आपने की नहीं, ये देखा गया कि बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अभी उसके विपरीत the situation is not the same now, अब सिचुएशन सेम नहीं है, वैसी स्थिति आज नहीं है, सिचुएशन की वर्ब इज है, specially in the case of children, विशेष करके बच्चों के केस में, एज यंग एज 5, बच्चे कौन से, जो 5 साल के हैं। ये जो एज एज है इसके बीच में देखो डिग्री पॉजिटिव है, हमेशा याद रखिए कि डिग्री पॉजिटिव है वो या तो सो एज के बीच में आती है या फिर एज एज के बीच में आती है, ठीक है। दूसरी बात, सो एज जो है वो केवल नेगेटिव सेंटेंसेस में आता है, जबकि एज एज है वो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों में आ सकता है। और ये इसलिए लगाया गया है एज एज, सीधा भी तो कर सकते थे in the case of children of five years, लेकिन एज एज इसलिए लगाया क्योंकि स्ट्रेस डालना चाहता है, इंफेटिक वे में कहना चाहता है, जोर देने के लिए आप इस प्रकार से यूज कर सकते हो। Hence the regulators urgency to green light vaccines, इस प्रकार से जो रेगुलेटर है उसको बहुत ज़्यादा अर्जेंसी थी किस चीज़ की, कि वैक्सीन्स को अनुमति दे बच्चों के लिए, किसके तहत, ईयूए रूट के तहत, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के तहत, आपातकालीन स्थिति में प्रयोग करने की स्वीकृति देने के तहत, इज हाईली क्वेश्चनेबल, ये बहुत बड़ा प्रश्न उठाता है। क्वेश्चनेबल एडजेक्टिव है क्योंकि जिन वर्ड्स के एंड में एबल होता है वो एडजेक्टिव्स होते हैं, हाईली यहाँ पे एडवर्ब है, इज यहाँ पे लिंकिंग वर्ब है, ठीक है। तो ये रेगुलेटर्स अर्जेंसी जो है इसकी वर्ब is है।
क्लिनिकल ट्रायल डेटा, जो क्लिनिकल डेटा है और कॉर्बेवैक्स, किसके? इस वैक्सीन के, ठीक है। For children 5 to 12 years, किन के लिए ये वैक्सीन, किसके लिए? 5 से 12 साल के बच्चों के लिए। ये डेटा वर पोस्टेड, ये पोस्ट किए गए एज ए प्री प्रिंट, मतलब जब फाइनल प्रिंट था उससे पहले, है ना, उसको बोलते हैं pre print, which is yet to be peer reviewed, जिसको कि अभी पीयर रिव्यू किया जाना है। पीयर रिव्यू क्या होता है? पीयर का मतलब साथी होता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई प्रयोग करके एक निष्कर्ष निकाला, आपके साथ 5-10 लोग और भी काम करते हैं, कोई संस्थाएँ काम करती है, उसको भी आप ये रिजल्ट दिखाएँगे और ये भी बताएँगे आपको कि ये जो रिजल्ट आए हैं वो सही आए हैं कि गलत आए हैं, इसको बोलते हैं पीयर रिव्यू, ठीक है। यट टू लगाते हो इसका मतलब वो काम होना बाकी है, शेष है। तो क्लिनिकल ट्रायल डेटा कॉर्बेवैक्स का बच्चों के लिए, कौन से बच्चे, 5 से 12 साल के बच्चे, इनको पोस्ट किया गया था एक प्री प्रिंट के रूप में, जिसको कि अभी पीयर रिव्यू होना बाकी है। ये पैसिव वॉइस है, बी के साथ third form. On the day, किस दिन, अप्रूवल वॉज ग्रांटेड, ये उस दिन की बात है जब अप्रूवल ग्रांट किया गया। अप्रूवल की वर्ब क्या है, वॉज ग्रांटेड, ठीक है। तो ये कह रहा है कि on the day approval granted, जब ये उस दिन की बात है जब अप्रूवल की स्वीकृति दी गई थी। ट्रायल डेटा ऑफ कोवैक्सीन, अब बात कर रहे हैं ट्रायल डेटा किसके, कोवैक्सीन के। ये कौन से बच्चों के लिए, 2 से 18 साल के बच्चों के लिए। वर पोस्टेड, इनको पोस्ट किया गया प्री प्रिंट के रूप में दिसंबर 2021 को, ठीक है। तो ये तो बता रखा है कब प्रिंट किया, प्री प्रिंट के रूप में कब प्रस्तुत किया गया था। यहाँ पे वर पोस्टेड जो है वो पैसिव वॉइस है। The health ministry had already set a precedent. Precedent जो शब्द है ये बहुत काम का शब्द है, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। प्रायर एग्जाम्पल को बोलते हैं, पूर्व उदाहरण को बोलते हैं प्रेसिडेंट, प्रायर एग्जाम्पल। तो स्वास्थ्य मंत्रालय जो है had already set a precedent, इसने पहले एक उदाहरण पेश किया था लास्ट मंथ, पिछले महीने, कैसा कि इसका क्लियर करके, इस वैक्सीन को क्लियर करके किसके लिए, 12-14 साल के बच्चों के लिए, without first seeking the approval of the national technical advisory group of immunisation, इसकी स्वीकृति के बगैर, ठीक है, इसका फुल फॉर्म दे रखा है। विच क्लियर्स, अब ये एनटीएजीआई क्या करता है, ये क्लियर करता है, क्लियरेंस देता है वैक्सीन को, किस लिए, राष्ट्रीय टीकाकरण प्रोग्राम के लिए, ठीक है। इम्यूनाइजेशन, टीकाकरण, वैक्सीनेशन, इसे क्या बोलते हैं, वैक्सीनेशन, टीकाकरण। एक बार फिर समझना, जो स्वास्थ्य मंत्रालय है उसने एक उदाहरण पेश किया था पिछले महीने, क्या करके, कोर्बेवैक्स जो वैक्सीन है उसको अप्रूवल देके 12-14 साल के बच्चों के लिए बिना सीख किए, सीख का चाहना, कोशिश करना, डिमांड करना, बिना अप्रूवल मांगे, है ना, अप्रूवल नहीं मिला इसको एनटीएजीआई से। एनटीएजीआई क्या काम करता है, ये विच रिलेटिव प्रोनाउन लगा के बताया, ये वैक्सीन्स को क्लियर करता है, किस लिए, वैक्सीन्स को क्लियरेंस देता है, अप्रूवल देता है नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के लिए।
With NTAGI clearly against approving vaccines, अब एनटीएजीआई जो है वो साफ-साफ तौर पे अगेंस्ट है, विरुद्ध है किसके, वैक्सीन्स को अप्रूव करने को लेकर बच्चों के लिए। There is every likelihood, likelihood noun है, एवरी डिटर्मिनर है, हर संभावना है और देयर से स्टार्ट है तो ये उल्टा होगा, इन्वर्जन होगा, क्रिया कर्ता से पहले आएगी। हर संभावना है of the export, expert body being ignored again, कि जो एक्सपर्ट बॉडी है <coughs> एनटीएजीआई है <coughs> इसको फिर से इग्नोर किया जाए, ऐसी पूरी संभावना बनती दिख रही है। ठीक है, एवरी लाइकलीहुड की वर्ब इज है। ऑल्सो साथ में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी मैसेज, इनका जो मैसेज है अप्रैल 27 को, a day after the EUA, ये 27 26 को इन्होंने ईयूए किया, इसके बाद एक दिन बाद की बात है, दैट एवरी एलिजिबल चाइल्ड, क्या मैसेज था कि हर जो एलिजिबल चाइल्ड है, जो मतलब उस एज ग्रुप में फिट बैठता है, शुड बी वैक्सीनेटेड, इसको वैक्सीनेट किया जाना चाहिए एट द अर्लीएस्ट, जल्द से जल्द। ये जो मैसेज है ये क्या कर सकता है, माइट प्रॉम्प्ट, माइट दूर की संभावना है कि हो सकता है कि ये हेल्थ मिनिस्ट्री को प्रॉम्प्ट करे, प्रॉम्प्ट का मतलब कारण बने, ठीक है, किसके लिए, to side step, side step का मतलब यहाँ पे अवॉइड करने से है, अवॉइड या फिर आप इसे इवेड कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हो सकता है कि ये साइड स्टेप करने के लिए, आ, कोज करे कि एनटीएजीआई को फिर से इग्नोर कर देगा एक बार फिर से। 10 डिपार्टिंग, इस प्रकार से डिपार्ट करेगा, डिपार्ट का मतलब प्रस्थान करना है, डेविएट करना है, पथ से भटकना है, even more from evidence based policy making, ठीक है, और ज़्यादा किससे डेविएट करेगा, एविडेंस बेस्ड पॉलिसी मेकिंग, जो सबूत आधारित पॉलिसी बननी चाहिए उस चीज़ से। बहुत आसान है, फिर देखो साथ साथ में ऑल्सो जो है वो सेंटेंस के शुरुआत में भी आ सकता है, ऑल्सो जो है वो मेन वर्ब से पहले भी आ सकता है। तो साथ साथ में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, अब यहाँ प्राइम मिनिस्टर से पहले द का प्रयोग नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो व्यक्ति प्राइम मिनिस्टर है उसका नाम जोड़ रखा है, अगर ये नाम नहीं होता तो द आ जाता। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो मैसेज है, कब की बात है, 27 अप्रैल, पर्टिकुलर डेट से पहले होने लगाते हैं। ये डेट कौन सी है, ये ईयूए के एक दिन बाद वाली बात है। क्या यहाँ पे मैसेज है कि हर एलिजिबल चाइल्ड जो है उसको वैक्सीनेट किया जाना चाहिए जल्द से जल्द। तो ये जो मैसेज है ये हो सकता है कि हेल्थ मिनिस्ट्री को कारण बने या प्रॉम्प्ट करे या प्रेरित करे, किस लिए कि एनटीएजीआई को एक बार फिर से ये साइड स्टेप कर दे, इग्नोर कर दे, इससे अवॉइड कर दे इसको। इस प्रकार से ये पॉलिसी मेकिंग जो होनी चाहिए एविडेंस के आधार पर, इसको एक बार फिर से ये डिपार्ट कर सकता है, ठीक है, ये इसको डेविएट कर सकता है। डिपार्ट का मतलब प्रस्थान करना है, तो पॉलिसी मेकिंग होनी चाहिए एविडेंस के आधार पर, एविडेंस को एक बार फिर से ये छोड़ किनारे करके और पॉलिसी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये था आज के इस एडिटोरियल में। मंडे टू फ्राइडे हम सेशन में मिलते हैं। आज का सेशन कंप्लीट हुआ, ये वीक का एंड, अ, अंतिम सेशन था। अब मुलाकात मंडे को होगी ठीक शाम 5 बजे। ज़रूर से सेशन को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और जो अपना कोर्स है मेंस वाले बैच का, मैं फिर याद दिला दूं, आज और कल 2 दिन में आप इसको बाई कर सकते हैं, उसके बाद में प्राइस इंक्रीज हो जाएगा। तो मिलते हैं मंडे को ठीक शाम 5 बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स अ लॉट।